नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में आपको बदाने वाला हूँ कि आप अपने फोन में टाटा नेव एप्लिकेशन अगर ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉबलम को आपके तरह से फिक्स करेंगे तो गैस अगर आपके फोन के अंदर भी टाटा नेव एप्लिकेशन नहीं चल रही है ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉबलम को आप कैसे ठीक करेंगे तो फिर इस वीडियो को देखते रही है तो गैस सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा अगर आपके फोन में टाटा नेव एप्लिकेशन नहीं चल रही है तो सबसे पहले तो क्या करना होगा कि आपको अपने फोन के अंदर इंटरनेट कनेक्शन चेक कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको एक Play Store के अंदर जाना है Play Store में आने के बाद यहाँ पार टाटा नेव एप्लिकेशन को आपको जो है अपडेट कर लेना है फिलाल मेरी इस आप्लिकेशन के इंदर कोई भी अप्डेट नहीं है अगर अप्डेट आएगा तो यहाँ पर open की अप्डेट कर लेना है उसके बाद अगर आपकी ये problem solve नहीं होती है तो guys क्या करना होगा आपको जो अपने phone की setting के अंदर जाना है phone की setting के अंदर आने के बाद guys करना क्या होगा यहाँ पर आपको scroll करना है और नीचे की side में एक option मिलेगा apps वाला तो यहाँ पर आपको एक apps वाला option आपको देखने को मिल जाएगा तो simply guys क्या करना होगा apps वाले option पर आपको click करना है और इसको उपर click करने के बाद guys यहाँ पर आपको एक option मिलेगा manage apps वाला तो simply guys यहाँ पर आपको manage apps के उपर click कर लेना है और guys जैसे ही आप manage apps के उपर click करेंगे उसके बार यहाँ पर जितनी भी आपके phone के अंदर application रहेगी सभी application यहाँ पर आपके सामने आ जाएगी तो अब guys यहाँ पर करना क्या होगा यहाँ पर Tata ने हूँ application को आपको open कर लेना है तो यहाँ पर उपर के side में देखे तो जो search वाला option है इसके उपर clicker के आप search भी कर सकते हो और यहाँ पर application इस list के अंदर से भी आप जो है निकाल सकते हो तो चलिए guys मैं यहाँ पर application को निकाल देता हूँ तो guys इस list के अंदर जो है सबसे नीचे की side में आपको जो application देखने को मिल जाएगी जो भी Tata ने हूँ की application रहती है तो देख से तो यहाँ पर Tata ने हूँ की application आज चुकिए अब guys हम इसके उपर click करेंगे और guys click करने के बाद यहाँ पर guys आपको करना क्या होगा नीचे की side में देख से तो यहाँ पर आपको जो clear data वाला option देखने को मिल जाएगा तो simply guys क्या करना होगा नीचे की side में clear data होगा और उपर की side में storage वाला option होगा तो storage के अंदर भी आपको जो clear data का option देखने को मिल जाएगा तो हम इसके उपर click करेंगे और guys clear data के उपर click करने के बाद भी यहाँ पर आपको clear data वाला option देखने को मिल जाएगा तो यहाँ से click करके आपको clear data यहाँ पर इसका data है उसे clear कर लेना है तो यहाँ से अगर आप data clear करोगे तो आपकी application से आपका जो account रहेगा वो भी log out हो जाएगा तो guys अगर आपके phone के अंदर भी data ने हो application open नहीं हो तो इस तरह से आप जो इस problem को fix कर सकते हो तो guys अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को like करना, share करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो please हमारे चैनल को subscribe कर लेजे